दोस्तों कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें आपको बताया था जो रोज़ के आइटम है कौन-कौन से होते हैं जिनके सहायता से हम दोस्तों एक अच्छा खासा रोज़ का जो परफ्यूम बना सकते हैं। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जैस्मिन के कौन-कौन से आइटम होते हैं जिन्हें यूज़ करके दोस्तों हम एक जो अच्छा जो जैस्मिन का परफ्यूम हम बना सकते हैं। तो देखिए मैं आपको बता दूँ, जब वो जैस्मिन करीबन 25 तरीक़ों से दोस्तों जैस्मिन बनती है, सबके अलग-अलग फार्मूलेशन होते हैं, पर chemical जो होते हैं वो कॉमन ही होते हैं। जो मैं आपको बता रहा हूँ, आपको दोस्तों एक्सपेरिमेंट खुद ही करके देखना पड़ेगा कि ये chemical डालने से, ठीक है, कौन सा नोट हमारे को आ रहा है और हमारे को कितने मात्रा में डालना चाहिए। ये भी दोस्तों आप एक्सपेरिमेंट करके खुद देखेंगे। मेरा काम है केवल आपको chemical के बारे में बताना, जिन जिन के chemical के अंदर जैस्मिन का जो नोट है वह पाया जाता है, इनके सहायता से आप जैस्मिन बना सकते हैं। देखिए शुरुआत में सबसे पहला बेंजिल एस्टेट, ठीक है, बेस है इसका, बिना बेंजिल एस्टेट के आप जैस्मिन नहीं बना सकते हैं। दूसरा यारा यारा, ठीक है, न्यूरोली की खुशबू देता है, फिक्सेटिव का भी काम करता है यारा यारा, ठीक है। दूसरा जो बेस है इसका अल्फ़ा, जिसे हम एमाइल सिनेमिक एल्डिहाइड के नाम से भी जानते हैं, ठीक। दूसरा है हेक्साइल सिनेमिक एल्डिहाइड, देखिए ये अल्फ़ा है, ठीक है, इससे एक, एक स्टेप है ऊपर का जो chemical लेंगे, ठीक है, यह भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग chemical माना जाता है, यानी आप फाइन अगर जैस्मिन बनाने जा रहे हैं तो भी आप जो है हेक्साइल सिनेमिक एल्कोहल एल्डिहाइड इसको ले सकते हैं। दूसरा आ गया फिनाइल एसिटिक एसिड, जिसे कि हम जैस्मिन पाउडर भी कहते हैं। अगला है बेंजिल अल्कोहल। अगला है डाईहाइड्रोजैस्मिनेट, जिसे कि हम हेडियोन के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। बहुत ही ज़्यादा जो मिठास वाला chemical है, ठीक है, यह होता है जैसे कि मान लीजिए आप रोज़ बनाने जा रहे हैं और जेरेनियम का यूज़ करते हैं, तो ऐसे दोस्तों अगर डाईहाइड्रोजैस्मिनेट का यूज़ करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपकी जो जैस्मिन है एनहेंस हो जाएगी। अगला है बेंजिल फिनाइल एस्टेट, ठीक है, यह भी जैस्मिन ग्रुप का है, ठीक। यह है। अगला है जैस्मोल, एक chemical करके आता है, रोडिया का chemical करके आता है, एक एक कंपनी और अलग अलग बनाती है, मतलब तो मेरे को एक, एक कभी मेरे पास में आया था तो मैं आपको बता रहा हूँ जैस्मोल। दूसरा है सेट्रैल एसीटेट, जिसे कि हम डी बी ए एम ए के नाम से भी जानते हैं, नाम मैं यहाँ पे लगा दूंगा, अभी दिमाग में नहीं आ रहा। सेट्रैल एसीटेट बहुत ही ज़्यादा तेज़ खुशबू करती है, ठीक है। और जो मैं आपको बताऊं जैस्मिन की एक जो गार्डेनिया जो नोट होता है वह इससे भी बनता है, तो जैस्मिन में भी यूज़ होता है। P C P A paracresyl phenyl acetate करके इसकी फुल फॉर्म है। अगला दोस्तों जो सुपर फाइन जो है वह है लिनाइल एस्टेट। देखिए लिनाइल एस्टेट बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है जैस्मिन के अंदर, सुपर सुपर से सुपर फाइन बनाने को जैस्मिन को इस्तेमाल किया जाता है, जैस्मिन बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। अगला है इंडोल। देखिए इंडोल काफ़ी आपने बहुत सुना होगा, इंडोल इंडोल तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव पाउडर है, ठीक है। और इसका काम होता है जो जैस्मिन की फ्रेगरेंस है उसको चोक कर देना, मतलब इसे चोकिंग पाउडर के नाम से भी जानते हैं, तो फिक्स कर देता है। बहुत ही देर तक दोस्तों जैस्मिन की खुशबू अपने रूम वगैरह में बनी रहती है।
फिर है लिमोनिन, ठीक है, वैसे तो लेमन खुशबू में भी काम आते हैं, इसे आप जैस्मिन में यूज़ कर सकते हैं। सिट्राल अगेन यही है। सिट्रोनेलोल, क्योंकि क्या है थोड़ा बहुत दोस्तों क्या करते हैं कि हम जैस्मिन को इसकी मिठास से भी बैलेंस करते हैं, क्योंकि जैस्मिन का नोट ऑलरेडी बहुत ज़्यादा तेज़ होता है, तो इसकी मिठास के लिए हम दोस्तों सिट्रोनेलोल डालते हैं। और इसमें आपका, और मैं आपको बताऊं क्या डाल सकते हैं हम, देखिए डाईहाइड्रोजैस्मिनेट डालते हैं, ठीक है। इंडोल मैंने आपको बताया, जैस्मिन पाउडर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा तेज़ तीखा होता है, तो इसको बैलेंस करने के लिए इंडोल डालते हैं। तो यही दोस्तों जो chemical हैं जिनसे सहायता से आप जो एक अच्छी खासी जैस्मिन बनाते हैं, बना सकते हैं। अगर चाहेंगे दोस्तों मैं एक एक पाउडर के बारे में आपको या एक एक chemical के बारे में आपको डिटेल में दोस्तों वीडियो बना के बता सकता हूँ, अगर आप कमेंट में कमेंट में अगर आप रिप्लाई करते हैं कि भाई बना दीजिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं जल्दी मिलूंगा एक और ऐसी टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।